Assalam o Alaikum students, welcome to my YouTube channel World Of Education। और World Of Education की इस वीडियो के अंदर ENG201 का जो क्विज़ हमने अटैम्प्ट किया Grand Quiz, उसकी आपके साथ जो मैं solution शेयर करूंगा 100% करेक्ट के साथ। तो 100% Correct solution है। तो आपका क्वेश्चन देखें रिपीट हो रहा है। Uh, in case of a business message which medium of communication is more effective when constant feedback is required. तो वो ओरल मीडियम होता है जिसके ज़रिए आप बातचीत करके जल्दी जल्दी अपना जो फीडबैक है वो दे सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following statement should not be included in a sales letter? तो ये फॉल्स है, तो यहाँ पर आपका जो, जो, अ, होगा जुमला होगा ये फॉल्स आ जाएगा। वो कह रहा है कि ऐसी कौन सी स्टेटमेंट है जो कि शुड बी इंक्लूडेड होती है सेल्स लेटर के अंदर, तो ये फॉल्स है। यहाँ पर कोई भी डायरेक्ट भी नहीं है, इनडायरेक्ट भी नहीं है, तो ये आपका जो ऑप्शन होगा वो यहाँ पर फॉल्स हो जाएगा, कोई भी स्टेटमेंट ऐसी नहीं है इस टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है while writing an adjustment letter the individual और the department responsible for the poor performance can be blamed. तो ये भी कह रहा है कि while writing an adjustment letter, तो ये भी आपकी जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स आएगी, ये आपकी ट्रू स्टेटमेंट नहीं है। 100% Correct solution है। आपने इसको ओवरऑल वीडियो को देख के आपने अच्छी तरह से, अ, करना है, अटैम्प्ट करना है। इंशाल्लाह आपके ये क्विज़ के क्वेश्चन, अ, जो है वो बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं, तो ये आपके नंबर ऑफ चांसेस जो हैं बहुत ज़्यादा हैं कि आपका क्वेश्चन ये आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वो क्या कह रहा है, in, uh, persuasive messages emotions appeal call call a human, however such an appeal must be, uh, must, uh, be, uh, sub-, subtle feelings आ जाएगा आपका ये भी ऑप्शन, तो ये भी आपके सामने है, इसको भी आपने एक दफ़ा देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो कह रहा है which one, uh, which of the following have a denotative as well as connotative meaning. ये आपको कंटेंट वर्ड्स हैं और ये कंटेंट वर्ड मैंने अपने प्रीवियस जो है वहाँ जब मैंने टाइप किया था उसके अंदर मैंने बाय मिस्टेक ये स्ट्रक्चरल वर्ड्स लगाए हुए, तो ये कंटेंट वर्ड है, ये मैंने अपनी गलती जो है देख ली है, तो आप काइंडली इसको भी देख लें एक दफ़ा। इसके अलावा मैं इंशाल्लाह पार्ट 3 भी आपके लिए बना रहा हूँ, वो भी मैंने अभी अभी क्विज अटैम्प्ट किया, उसकी वीडियो भी आपको, अ, जितनी जल्दी पॉसिबल हो सकता है मैं अपलोड करने की कोशिश करूँगा। आपने वहाँ से भी एक दफ़ा देख लेना है, वो भी 100% करेक्ट फाइल है। तो ये कंटेंट वर्ड्स है, इसको भी आपने जो है मुझे करेक्ट बता दिया था, तो ये आपने इसको भी देख लेना है। नेक्स्ट की बात करें तो वो कह रहा है choose the best option, one should be careful about the chances of being misunderstood while की while making a direct request. ये आपका हैंड आउट्स के अंदर से मिला हुआ है, तो ये भी बिल्कुल 100% करेक्ट है, इसको भी आपने एक दफ़ा देख लेना है। तो थोड़ा सा मैं आपके लिए जो है पढ़ने के लिए अच्छी तरह माइंड में बिठाने के लिए यहाँ पर जो है मैं आपको, अ, थोड़ा थोड़ा जो आपका स्क्रीन ड्यूरेशन टाइम है वो एक्सटेंड कर रहा हूँ, ताकि आप इसको अच्छी तरह से एक दफ़ा देख लें, पढ़ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो an executive summary does not have much significance in a report, ये फॉल्स है। तो ये आपका तकरीबन 3 से 4 क्विज अटैम्प्ट करने के बाद ये क्वेश्चन मैंने, मेरा नहीं ख्याल कि 3 से 4 क्विज में ना आया हो, तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने इसको अच्छी तरह से याद कर लेना। ये फॉल्स स्टेटमेंट है, ये हर क्विज़ के अंदर रिपीट हो रही है, तो आपके क्विज़ के अंदर भी आने के चांसेस 100% है, ये आपके क्विज़ में रिपीट हो सकती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वो क्या कह रहा है, which of the following should be avoided while writing a business messages. ये वाला क्वेश्चन भी तकरीबन हर क्विज में आ रहा है कि, अ, हम लोग क्या करेंगे, पर, अ, जो आपकी प्रीचिंग है या, अ, अ, आपका है, अ, ब्रैगिंग है, तो ये ऑल ऑफ द अबव आपने इसको देखना है, इसका ऑप्शन होगा ऑल ऑफ द अबव, तो ये भी आपने रिपीट हुआ है बात बहुत दफ़ा, तो ये भी आपने देख लेना है। नेक्स्ट की बात करें तो which, uh, what is the second task, uh, in planning report and proposals, तो ये ऑर्गेनाइज इन्फॉर्मेशन है, ये आपके हैंडआउट्स के अंदर से रिपीट हुआ है, इसको भी आपने देख लेना है। ये मैंने अपनी प्रिपरेशन के दौरान भी आई थिंक करवाया था, तो ये आप देख लें। नेक्स्ट देखें तो in mixed punctuation a comma follow the salutations, ये ट्रू है कि जो आपका जो कोमा होता है वो आपको फॉलो करता है सैल्यूटेशंस वगैरह को, तो मिक्स है पंचुएशन में, तो ये आपकी बात बिल्कुल ट्रू है, तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो ट्रू आ जाएगा। नेक्स्ट देखें which of the following is not an example of formal writing. तो चैटिंग जो होती है ये एग्जाम्पल नहीं होती फॉर्मल राइटिंग की, क्योंकि आप अपने दोस्तों के साथ बातचीत कर रहे हैं तो ये फॉर्मल राइटिंग नहीं है। मैंने आपको पहले भी बताया था तकरीबन एक से दो एम सी क्यूज़, दो से चार एम सी क्यूज़ आपके पहले पहले लेक्चर से आ रहे हैं। तो स्ट्रक्चरल वर्ड्स का एक आई थिंक, अ, स्ट्रक्चरल क्लैरिटी या चैरिटी है, आई थिंक इस तरह का कोई है, तो ये भी आपका प्रीवियस से ही आया हुआ था लेसन नंबर सेवन से, और मुझे कमेंट भी आया था काइंडली बता दें कि कौन सा है, तो ये आपका लेसन नंबर सेवन से आया हुआ है, इसको भी आपने एक दफ़ा देख लेना है। तो यहाँ पर भी आपके सामने है, तो ये अब, ये भी आपका तकरीबन आई थिंक टेन से पहले पहले का ही है एक एम सी क्यू, तो दो चार एम सी क्यूज़ वो भी आ रहे हैं, तो आपने वो भी देख लेनी है। नेक्स्ट की बात करें तो acknowledgement are appropriate for the ledger, uh, orders, larger order sorry, जो एक्नॉलेजमेंट्स होते हैं वो अप्रोप्रिएट होते हैं, मुनासिब होते हैं जो लार्जर आपके ऑर्डर्स होते हैं उनके लिए, ये भी आपने माइंड में अपने बिठा लेना है, इसको भी आपने याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वो कह रहा है proposal share a general document architecture which is usually modified to suit specific circumstances, yes this is hundred percent true, तो यहाँ पर ये आपका ट्रू आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वो क्या कह रहा है, successful communication relies on conveying या convey the messages into in आ या एन मीनिंगफुल मैनर। जो आपका सक्सेसफुल कम्युनिकेशन होता है डेफिनेटली अगर आप किसी से भी मैनर से बात करेंगे, आप तमीज़ के दायरे में रहकर बात करेंगे, तो आप जो है वो एक मीनिंग, मीनिंगफुल जो मैनर है आप उसको क्रिएट कर रहे हैं और आप जो है अपनी कम्युनिकेशन कर रहे हैं। नेक्स्ट बात करें तो English language is constantly changing through dictionaries. जो इंग्लिश लैंग्वेज होती है वो डिक्शनरीज के थ्रू चेंज की जाती है। ये ENG201 में भी आपने पढ़ा हुआ है, डिक्शनरीज के बारे में बड़ी तफसील से इन्फॉर्मेशन हमने पढ़ी हुई है, तो ये अपना जो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपके डिक्शनरीज आ जाएगा। आगे आई, आई डोंट थिंक कि आगे मुझे पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि आप सबको पता है और आपने आगे पढ़ भी लिया होगा कि आगे आप रैपिड चेंज कर सकते हैं, अपने मायने वगैरह को सर्च कर सकते हैं, तो वही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो an order letter is also known as a, अच्छा ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये इस सेंस से भी आया हुआ है कि an order letter is also known as dash, तो ये पी ओ है, ठीक है। ये मैं आपको जो थर्ड फाइल आपके साथ शेयर करूँगा उसके अंदर ये एम सी क्यूज़ मौजूद है, मैं आपको वो भी दिखाऊँगा। तो उसके अंदर देखें an order letter is also known as a dash P O, इस तरह से क्रिएट आपका एम सी क्यूज़ हुआ हुआ है, तो ये बात बिल्कुल ट्रू है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद using email if you want to overcome time zone barriers, तो ये, बैरियर्स, तो आपका ये भी ईमेल आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो keep your letter simple and focus. आपका जो लेटर है, अब डेफिनेटली आपको लेटर देने हैं, पर्पस देना है किसी को भी लेटर, आपको उसने आगे खुद भी बता दिया कि अगर आपको क्लियर होगा तो फिर ही आप जो है फोकस कर सकते हैं सिंपल अपने लेटर्स पर। उसके आगे which one of the following approach should be used when the audience is receptive to the messages. तो डायरेक्ट अप्रोच ऐसी अप्रोच है जिसके ज़रिए आप जो है वो रिपीटिव कर सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं अपने मैसेजेस वगैरह को, तो ये डायरेक्ट अप्रोच आपका जो आंसर है वो आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो successful communicators rely on organisations to make their messages meaningful. तो ये ऑर्गेनाइजेशन आ जाएगा क्योंकि आपकी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी काम कर रही हैं जिससे आप जो है वो अपनी कम्युनिकेशंस को सक्सेसफुल बना सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये आपका है चेंजिंग, ये अच्छा इस तरह के एमसीक्यूज भी ज़्यादा आ रहे हैं कि आपने जो है ना करेक्ट सेंटेंस को देखना है। तो मैंने आपको अपनी जो प्रिपरेशन है उसके दौरान भी आपको ये बताया था कि आपने अपने टेंसेस पर फोकस ज़्यादा करना है। तो ए एल सी के बारे में पूछा आपसे, administration of the school direct ask that each student being their identification before enrolling in their A L C. तो चेंजिंग देयर, अब हम चेंजिंग करेंगे देयर को हिज और हर की फॉर्म में। क्यों यहाँ पर हम लोग जो है वो चेंजिंग करें, क्योंकि अब आपने या तो अब देयर तो आप एक या दो से ज़्यादा नहीं, आप हर एक हर एक से पूछ सकते हैं, लड़के से पूछ सकते हैं या लड़की से, मेल या फीमेल से आप पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर देयर का कोई भी सेंस क्रिएट नहीं हो रही, तो हम यहाँ पर हिज और हर को चेंज कर देंगे। फिर उसके बाद वो कह रहा है द प्ले ग्राउंड, जो प्ले ग्राउंड है वेयर वी प्ले, हम कहाँ खेलेंगे, इज़ वेरी लार्ज, बहुत बड़ा है। तो यहाँ पर जो प्ले ग्राउंड है वो यहाँ पर वेयर की फॉर्म में आ जाएगा, विच डैट और व्हाट का यहाँ पर कोई भी सेंस क्रिएट नहीं हो रही, तो हम यहाँ पर इसको नहीं करेंगे। उसके बाद कह रहा है agenda help that help a focus या which help the to focus a meeting on the core of topics वगैरह वगैरह। तो यह एजेंडा आ जाएगा। ये भी आपका एम सी क्यू तीन से चार जो मॉड्यूल इसमें क्विज़ हैं उनके अंदर रिपीट हुआ हुआ है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आपके आने के चांसेस ज़्यादा हैं, इसको भी आपने देख लेना है। नेक्स्ट की बात करें, which of the following should be kept in mind to achieve completeness, avoid unnecessary detail. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, ये पास्ट पेपर से रिपीट हुआ हुआ है, अपनी मैंने प्रिपरेशन के दौरान भी दिखाया था, तो ये भी आपने याद कर लेना है। Next, the return address in a letter represent the person mailing the letter. जो रिटर्न एड्रेस होता है लेटर के अंदर रिप्रेजेंट करता है कि किस पर्सन ने जो मेल किया लेटर को। तो ये भी आपके एक पूरा लेक्चर है, पूरी इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पे सिर्फ एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है, इसको भी आपने एक दफ़ा देख लेना है। ठीक है स्टूडेंट्स, यहीं तक आपका था। आई होप आपको समझ आ चुकी होगी। एक क्वेश्चन जो कि मुझे श्योर नहीं है और आई होप आपको श्योर होगा, तो आपने दूसरे स्टूडेंट्स के लिए कमेंट्स में लाजमी बता देना है। एडमिनिस्ट्रेशन जो है यहाँ पर हिज और हर है, तो ये आपका श्योर नहीं है, तो इसको आपने देख लेना है। बाकी आपको कुछ भी समझ नहीं आए तो आपने मुझसे कमेंट्स में पूछ लेना है, इसको प्लीज़ श्योर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल पर अगर आप न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर प्रेस कर दें। इंशाल्लाह इसी चैनल पर 100% Correct जो solution है उसके साथ मैं आपके साथ पास्ट पेपर शेयर करूँगा। हर जो आपका है लेक्चर्स हैं, हर लेसन के, हर जो बुक है उसके। तो इंशाअल्लाह ताला हम इसी पर जो फाइनल टर्म है उसकी प्रिपरेशन भी करेंगे। तो यार subscribe करना मत भूलें, बेहद इंपॉर्टेंट मटेरियल मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। बहुत ज़्यादा मेहनत होती है आपके लिए वीडियोस बनाने में, तो लाइक लाजमी किया करें और वीडियो को कंप्लीट वॉच करके अपना फीडबैक मुझे लाजमी दिया करें। Thank you so much students, अल्लाह हाफिज़।